बच्चों, ये हरे भरे सुंदर पेड़ देखकर आंखों को कितना सुकून मिलता है, है ना? और आप जानते हैं कि पौधों का ये हरा रंग ही इनकी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए जिम्मेदार होता है। अच्छा, आप ये भी जानते हैं कि इन पौधों का जो हरा रंग है वो क्लोरोफिल पिगमेंट की वजह से होता है। लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि इस क्लोरोफिल पिगमेंट में आखिर वो कौन सा पदार्थ होता है जो कि इन पौधों को या इन पत्तियों को हरा रंग देता है? आइए देखते हैं। ये है क्लोरोफिल की संरचना, जिसमें आप देख रहे हैं कि बीच में मैग्नीशियम धातु दिखाई दे रही है और चारों ओर से ये कुछ यौगिक से बंधा हुआ है बंध के द्वारा। ये यौगिक परफोरिल कंपाउंड कहलाते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये बिल्कुल एक जटिल संरचना का निर्माण करते हैं और इसीलिए इन विशेष प्रकार के यौगिकों को जटिल यौगिक या संकुल यौगिक या कॉम्प्लेक्स कंपाउंड कहा जाता है। यहाँ पर एक बात और आप देखेंगे कि इन जो यौगिक है उस और धातु के मध्य जो बंध बन रहा है उसे तीर के द्वारा दिखाया गया है और इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर उपसहसंयोजक बंध बन रहा है। और आप जानते ही हैं कि उपसहसंयोजक बंध वो बंध होता है जिसमें इलेक्ट्रॉन का जोड़ा किसी एक ही स्पीस के द्वारा दिया जाता है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो जुड़े हुए अणु या मॉलिक्यूल्स हैं उनके द्वारा, जैसे कि यहाँ पर उसके किसी एक एटम, जैसे कि यहाँ पर नाइट्रोजन एटम के द्वारा मैग्नीशियम को इलेक्ट्रॉन जोड़ा दिया जा रहा है। तो इस तरह से यहाँ पर चूँकि उपसहसंयोजक बंध बनता है, इसलिए इन यौगिकों को उपसहसंयोजक यौगिक भी कहते हैं। इसी प्रकार का एक यौगिक हमारे रक्त में भी पाया जाता है। जी हाँ, आप जानते हैं हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन भी इसी प्रकार का एक संकुल यौगिक है जो कि आयरन धातु से बना होता है। यहाँ पर आप हीमोग्लोबिन की संरचना भी देख सकते हैं। इसे आयरन परफोरिल कॉम्प्लेक्स कहा जाता है। यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि आयरन धातु मध्य में है और इससे जो परफोरिल अणु है वो इसके द्वारा उपसहसंयोजक बंध के द्वारा जुड़े हुए हैं। इसी तरह से हम देखें कि हमारे शरीर में जो विभिन्न प्रकार के एंजाइम्स होते हैं वो भी किसी न किसी प्रकार के धातुओं के कोऑर्डिनेशन कंपाउंड ही होते हैं, जो कि हमारे शरीर में जैव रासायनिक क्रियाओं को उत्प्रेरित करते हैं। इसी तरह से यदि हम भोजन की बात करें तो विभिन्न प्रकार के विटामिन्स जैसे कि विटामिन बी ट्वेल्व यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये भी कोबाल्ट धातु का एक संकुल यौगिक होता है।
तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जो धातुएं हैं वो इस कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का निर्माण करती हैं। और आप ध्यान देंगे कि इनमें ज़्यादातर धातुएं संक्रमण धातुएं या डी ब्लॉक तत्व ही होते हैं, यानी कि हम कह सकते हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड बनाना डी ब्लॉक तत्वों का या संक्रमण तत्वों का एक विशेष गुण होता है। ये जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड या संकुल यौगिक हैं ये इस तरह से प्राकृतिक रूप से उपलब्ध हों ऐसा नहीं है। इनके गुणों और इनके उपयोग को देखते हुए बहुत सारे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स बनाए जाते हैं और जिनका भिन्न-भिन्न प्रक्रमों में उपयोग होता है। तो चलिए हम सबसे पहले जान लेते हैं कि इन कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स का कहां-कहां पर उपयोग होता है। सबसे पहले हम देखते हैं धातु कर्म, मेटलर्जी। बहुत सी ऐसी नोबल धातुएं जैसे कि सिल्वर हुआ, गोल्ड हुआ, ये धातुएं जब अपने अयस्कों से निष्कर्षित की जाती हैं तो ये विभिन्न प्रकार के साइनाइड कॉम्प्लेक्स बनाकर निष्कर्षित की जाती हैं। जैसे कि सिल्वर को डाइसाइनो अर्जेंटेट के रूप में और गोल्ड को डाइसाइनो ऑरेट के रूप में निष्कर्षित किया जाता है। इसी तरह से कुछ धातुओं का प्यूरिफिकेशन, शुद्धिकरण भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बनाकर किया जाता है। जैसे कि निकल, टेट्राकार्बोनिल निकल, निकल को शुद्ध अवस्था में प्राप्त करने के लिए पहले निकल की कार्बन मोनोऑक्साइड से क्रिया कराई जाती है और एक कॉम्प्लेक्स बनता है टेट्राकार्बोनिल निकल। ये एक वाष्पशील पदार्थ होता है और इसीलिए इसका तापीय विघटन करके शुद्ध निकल प्राप्त किया जाता है। तो इस तरह हम देखें कि जो धातु कर्म प्रक्रम है वहाँ पर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का काफ़ी उपयोग होता है। इसी तरह से हम देखें धातुओं की प्लेटिंग। हम जानते हैं कि किसी एक धातु के ऊपर दूसरी धातु की परत चढ़ाना इलेक्ट्रोप्लेटिंग के द्वारा किया जाता है। जैसे कि आप देखते हैं विभिन्न प्रकार के जो चांदी के गहने होते हैं, हैं जेवर, उसके ऊपर सोने की पॉलिश की जाती है। तो इसके लिए प्रायः धातु आयनों को का उपयोग किया जाता है। ये धातु आयनों को जिनकी प्लेटिंग करनी होती है उसे जिस धातु पर प्लेटिंग करनी होती है उसकी सरफेस पर अपचयित किया जाता है। लेकिन जब हम धातु आयनों का उपयोग करते हैं तो दो यहाँ पर समस्या हो आ जाती है। एक तो ये कि ये जो धातु आयन होते हैं विलयन में अस्थायी होते हैं, लेकिन यदि इसकी जगह पर हम इनके कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का उपयोग करें तो वो काफ़ी स्थायी होते हैं। इसी तरह से हम देखें कि जब हम इन धातु आयनों की प्लेटिंग करते हैं तो ये धातु आयन आपस में क्लैंप कर लेते हैं और इस तरह से क्लम्प कर लेने की वजह से ये जो प्लेटिंग है वो स्मूथ नहीं हो पाती है।
इसकी जगह पर यदि हम कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का उपयोग करें तो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड के अ, में हम जानते हैं कि धातु आयन बीच में रहता है और चारों ओर ये विभिन्न अणुओं के द्वारा घिरा हुआ होता है। इसलिए ये जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड होते हैं एक दूसरे से दूर-दूर रहते हैं और इस तरह से जो प्लेटिंग की जाती है, अ, जो विद्युत, अ, धातु का लेपन किया जाता है, वो काफ़ी स्मूथ होता है। इसके बाद बात आती है जो तीसरा उपयोग है, अ, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का, वो है, अ, वस्त्रों की रंगाई यानी कि डाइंग प्रोसेस में। हम जानते हैं बहुत सारे नेचुरल, अ, डाइज हमारे पास उपलब्ध होते हैं और ये जो, अ, सूती कपड़ों पर आसानी से फिक्स हो जाते हैं। लेकिन, अ, बहुत सारे जो प्रोटीन फाइबर्स हैं जैसे कि, अ, अ, आप ऊन हुआ, वूल या फिर जो सिल्क, अ, जैसे कपड़े होते हैं उन पर ये डाइज अच्छी तरह से फिक्स नहीं होते हैं। इसके लिए प्रायः जो कोबाल्ट, अ, कोबाल्ट और कॉपर के कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का उपयोग किया जाता है, क्योंकि इनकी, अ, प्रोटीन फाइबर्स या पॉलीएमाइड फाइबर्स के साथ बहुत अच्छी बॉन्डिंग होती है और ये उन पर अच्छी तरह से फिक्स हो जाते हैं। यदि कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का उपयोग देखें और औषधि रसायन की बात ना आए तो ये हो ही नहीं सकता। बहुत से ऐसी, अ, बीमारियों का इलाज कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स के द्वारा किया जाता है। उदाहरण के लिए, अ, सिस्प्लैटिन, जिसका आप, अ, सूत्र देख सकते हैं डाई अमीन डाइक्लोरोप्लेटिनम, इसका उपयोग कैंसर चिकित्सा में किया जाता है। इसी तरह से जब किसी के शरीर में लेड पॉइजनिंग हो जाती है, लेड धातु की, अ, अधिकता हो जाती है और ये काफ़ी विषाक्त होता है और इसके लिए, अ, उसके शरीर में EDTA का इंजेक्शन दिया जाता है। ये EDTA जो लेड धातु के साथ मिलकर एक कॉम्प्लेक्स का, का, का निर्माण कर लेता है और ये कॉम्प्लेक्स उतना विषाक्त नहीं होता और आसानी से शरीर से बाहर किया जा सकता है। तो इस तरह से, अ, विभिन्न जो धातुओं की विषाक्तता को दूर करने के लिए भी हम कॉम्प्लेक्स कंपाउंड के निर्माण का उपयोग करते हैं। इसके बाद बात आती है औद्योगिक उत्प्रेरकों की। बहुत से कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स औद्योगिक, अ, जो प्रक्रम होते हैं उनमें, अ, उत्प्रेरक के तौर पर उपयोग किए जाते हैं। उदाहरण के लिए आप जानते हैं, अ, बहुलीकरण की क्रिया, जिसमें हम जैसे कि, अ, पॉलीथिलीन का निर्माण, पॉलीथिलीन का निर्माण हम इथिलीन के बहुलीकरण से करते हैं और इस प्रक्रम में हम, अ, एक, अ, जो उत्प्रेरक का उपयोग करते हैं वो है जिगलर नाटा उत्प्रेरक। जिगलर नाटा उत्प्रेरक ये, अ, टिटेनियम टेट्राक्लोराइड और डाई इथाइल एल्यूमिनियम का बना हुआ एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड ही होता है और इस तरह से जो पॉलीमराइजेशन की प्रक्रिया है वो काफ़ी सरल और तीव्र हो जाती है।
इसी तरह से हाइड्रोजनीकरण प्रक्रम है, वहाँ पर भी हम कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का उपयोग करते हैं। इसके बाद आती है वैश्लेषिक रसायन में जो एनालिटिकल केमिस्ट्री है वहाँ पर भी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का बहुत अधिक उपयोग होता है। विभिन्न तत्वों की पहचान करने के लिए हम कॉम्प्लेक्स निर्माण का उपयोग करते हैं। जैसे कि जब हम कॉपर सल्फेट के विलयन में एक्वस अमोनिया को डालते हैं तो उसमें हमें डीप ब्लू कलर प्राप्त होता है। ये कॉपर धातु के कॉम्प्लेक्स निर्माण की वजह से होता है और डीप ब्लू कलर का आना ये निर्धारित कर देता है, निश्चित कर देता है कि यहाँ पर कॉपर आयन उपलब्ध है। इसी तरह से आप देखते हैं जब हम साल्ट एनालिसिस करते हैं और उस समय आयरन धातु की पहचान करने के लिए हम दो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का उपयोग करते हैं। एक है पोटेशियम फेरोसाइनाइड और दूसरा अमोनियम थायोसाइनेट। यहाँ पर जब हम पोटेशियम फेरोसाइनाइड का उपयोग करते हैं तो यदि हमारे साल्ट में आयरन उपस्थित होता है तो वो पोटेशियम फेरोसाइनाइड के साथ क्रिया करके वहाँ पर साइनाइड कॉम्प्लेक्स बना लेता है और जिसका जो रंग होता है वो प्रशियन ब्लू कलर का होता है और इससे आयरन की पहचान हो जाती है।
फेरी फेरोसाइनाइड।
एक बात और, ये जो प्रशियन ब्लू कलर है फेरोफेरोसाइनाइड बनने की वजह से इसका उपयोग डाई के तौर पर भी किया जाता है। इसी तरह से जब हम अमोनियम थायोसाइनेट का उपयोग करते हैं तो वहाँ पर आयरन का जो कॉम्प्लेक्स बनने की वजह से ब्लड रेड कलर आता है, जो भी निश्चित करता है कि कॉम्प्लेक्स में या आपके जो साल्ट हैं उसमें आयरन उपस्थित है। इस तरह से हम देखें कि एनालिटिकल केमिस्ट्री में भी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का बहुत अधिक उपयोग होता है। अंत में एक और महत्वपूर्ण उपयोग वो है जल की कठोरता का निर्धारण करने में। जल की कठोरता का निर्धारण करने के लिए भी सोडियम के EDTA के साथ बने हुए साल्ट का उपयोग किया जाता है। इतने सारे उपयोगों को देखते हुए आप ये आप समझ ही गए होंगे कि कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का हमारे दैनिक जीवन में, हमारी जैविक क्रियाओं में और साथ ही साथ औद्योगिक प्रक्रमों में कितना अधिक महत्व है। इनके महत्व और उपयोग को देखते हुए ही इन्हें एक अलग चैप्टर के रूप में पढ़ाया जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं चैप्टर 9 कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। उपसहसंयोजक यौगिक या कोऑर्डिनेशन कंपाउंड ये एक प्रकार के लवण या साल्ट ही होते हैं। आप जानते हैं साल्ट क्या होते हैं। जब हम किसी अम्ल की क्रिया किसी क्षार के साथ कराते हैं तो लवण और जल बनता है, यानी कि एक अम्ल और क्षार की क्रिया कराने से हमें साल्ट प्राप्त होते हैं। इस प्रकार के साल्ट को हम सिंपल साल्ट कहते हैं, सामान्य लवण कहते हैं।
लेकिन जैसे कि हम देखें, जब हम HCl की क्रिया पोटेशियम हाइड्रोक्साइड से कराएंगे तो हमें यहाँ पर पोटेशियम क्लोराइड साल्ट तथा जल प्राप्त होता है। इसी तरह से जब हम HCl की क्रिया सोडियम हाइड्रोक्साइड से कराते हैं तो हमें सोडियम क्लोराइड साल्ट मिलता है। ये दोनों साल्ट सिंपल साल्ट होते हैं। अब इस प्रकार के यदि दो स्थायी साल्ट यानी कि दो स्थायी लवण को जब हम आपस में मिलाते हैं तो हमें एक विशेष प्रकार के साल्ट प्राप्त होते हैं, विशेष प्रकार के कंपाउंड प्राप्त होते हैं, जिन्हें हम योगात्मक यौगिक या योगात्मक साल्ट कहते हैं। उदाहरण के लिए जैसे हम यहाँ पर एक पोटेशियम क्लोराइड साल्ट ले लें और दूसरा मैग्नीशियम क्लोराइड ले लें, और जब हम इसका जलीय विलयन बनाते हैं और उसके बाद फिर से रिक्रिस्टलाइजेशन होता है तो हमें एक प्रकार का एडिशन कंपाउंड यानी कि योगात्मक यौगिक प्राप्त होता है, जिसे हम potassium chloride, magnesium chloride six H two O के रूप में लिखते हैं। इसी तरह से यदि हम एक साल्ट ले लें पोटेशियम साइनाइड और दूसरा ले लें फेरोसाइनाइड, और इन दोनों को का जलीय विलयन बनाकर जब हम इनका रिक्रिस्टलाइजेशन करेंगे तो हमें एक दूसरे प्रकार का कंपाउंड, एडिशन कंपाउंड प्राप्त होगा, जिसका सूत्र हो जाएगा K four F E C N six. इस प्रकार के जो साल्ट हमें प्राप्त हुए हैं इन्हें हम योगात्मक साल्ट, योगात्मक यौगिक या एडिशनल साल्ट कहते हैं। अब यहाँ पर हम देखें कि ये हैं तो दोनों ही एडिशन साल्ट, योगात्मक यौगिक हैं, लेकिन फिर भी इनमें एक दूसरे से भिन्नता पाई जाती है। किस तरह की भिन्नता? यदि हम देखें कि ये इस प्रकार का जो potassium chloride, magnesium chloride six H two O salt है, यदि हम इसे जल में विलय करते हैं तो यह अपने सभी आयनों में विभक्त हो जाता है। यानी कि जब हम इसका जलीय विलयन बनाएंगे तो वहाँ पर हमें पोटेशियम आयन मिलेंगे, मैग्नीशियम टू प्लस आयन मिलेंगे तथा क्लोराइड आयन भी प्राप्त होंगे। यानी कि इसमें जितने भी आयन होंगे वह उसमें अवयवी आयनों में पूरी तरह से विभक्त हो जाता है। दूसरी ओर हम देखें कि यदि हम पोटेशियम फेरोसाइनाइड लें और इसका जलीय विलयन बनाएं तो हम देखेंगे कि यहाँ पर पोटेशियम आयन हमें प्राप्त होगा, लेकिन F E two plus ion या साइनाइड आयन हमें विलयन में प्राप्त नहीं होंगे। उसकी जगह पर हमें F E C N six four minus ion यानी कि एक कॉम्प्लेक्स आयन प्राप्त होगा।
तो इस तरह से हम देखते हैं यहाँ पर इस प्रकार के यौगिक जो अपने समस्त आयनों में टूट जाते हैं, इन्हें हम इस प्रकार के योग, योगात्मक यौगिकों को हम द्विक साल्ट, द्विक लवण कहते हैं, जबकि पोटेशियम फेरोसाइनाइड जो कि पूरी तरह से आयनाइज नहीं होते हैं, ऐसे एडिशनल साल्ट को हम COORDINATION कंपाउंड कहते हैं। दोनों ही एडिशनल यौगिक हैं, ये एडिशनल कंपाउंड हैं, लेकिन दोनों में अंतर है। तो इस तरह से हम देखें कि मुख्य रूप से हम इनमें इस तरह अंतर कर सकते हैं कि, कि द्विक लवण ऐसे योगात्मक यौगिक होते हैं जो कि केवल ठोस अवस्था में अपना अस्तित्व रखते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर ये जो द्विक लवण होते हैं अपने अवयवी लवण जो जिन स्थायी लवण से ये मिलकर बने होते हैं उनके गुणों में काफ़ी समानता होती है, ये उनसे समानता प्रदर्शित करते हैं। दूसरी ओर हम कहें जो संकुल लवण होते हैं या जो COORDINATION कंपाउंड होते हैं वो ऐसे योगात्मक यौगिक हैं जो कि ठोस अवस्था में तो स्थायी होते ही हैं, जो जलीय विलयन बनाने पर भी ये स्थायी होते हैं, अपना अस्तित्व बनाए रखते हैं। साथ ही हम कह सकते हैं कि जो इनके अवयवी साल्ट होते हैं जिनसे ये मिलकर बने होते हैं उनसे इनके गुणों में बिल्कुल भिन्नता पाई जाती है। उदाहरण के लिए हम यहाँ पर ले सकते हैं जैसे पोटेशियम फेरोसाइनाइड, हम इन इसको पोटेशियम साइनाइड और फेरोसाइनाइड का को जब हम मिलाते हैं स्टोकियोमेट्रिक अनुपात में, तब हमें पोटेशियम फेरोसाइनाइड कॉम्प्लेक्स कंपाउंड प्राप्त होता है। हम जानते हैं कि जो पोटेशियम साइनाइड है वो एक बहुत ही विषाक्त यौगिक होता है, काफ़ी पॉइजनस होता है, लेकिन जब हम इसे फेरोसाइनाइड के साथ मिलाकर कॉम्प्लेक्स बना देते हैं और हमें पोटेशियम फेरोसाइनाइड प्राप्त होता है, वह बिल्कुल भी विषाक्त नहीं होता है। तो इस तरह से हम देखें कि जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होते हैं वो अपने अवयवी साल्ट से गुणों में भिन्नता रखते हैं, जबकि जो द्विक लवण होते हैं उनमें अपने अवयवी साल्ट के समान ही गुण पाए जाते हैं। यहाँ पर हम कार्नेलाइट का उदाहरण भी ले सकते हैं जो कि पोटेशियम क्लोराइड और मैग्नीशियम क्लोराइड को साथ में मिलाने से बनता है। तो यहाँ पर भी हम देखेंगे कि कार्नेलाइट में पोटेशियम क्लोराइड, मैग्नीशियम क्लोराइड के गुण उपस्थित होते हैं। जो द्विक लवण होते हैं वो जब इनका जलीय विलयन बनाया जाता है तो पूरी तरह से अपने अवयवी आयनों में टूट जाते हैं। साथ ही ये अपनी आइडेंटिटी खो देते हैं। वहाँ पर तथा जब हम विलयन में टेस्ट करेंगे तो वहाँ पर हमें पोटेशियम आयन का भी टेस्ट मिलेगा, क्लोराइड का भी टेस्ट मिलेगा तथा मैग्नीशियम आयनों का भी टेस्ट मिलेगा।
दूसरी ओर यदि हम देखें कि जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है ये पूरी तरह से अपने आयनों में नहीं टूटते हैं, साथ ही साथ ये अपनी आइडेंटिटी बनाए रखते हैं। जैसे यहाँ पर जो कॉम्प्लेक्स आयन है वो पूरी तरह से आयनाइज नहीं हो रहा है और इसलिए ये अपने गुण को बनाए रखते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर, अ, हम देखें कि जब हम इनमें टेस्ट करेंगे तो हमें केवल पोटेशियम का टेस्ट मिलेगा या फिर फेरोसाइनाइड आयन का टेस्ट मिलेगा। यहाँ पर हमें आयरन तथा साइनाइड का टेस्ट नहीं मिलेगा। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो, अ, द्विक लवण है इनके कुछ और उदाहरण देख लें। जैसे कि आप जानते हैं फिटकरी या पोटैश एलम जिसे हम कहते हैं, ये भी एक प्रकार का द्विक लवण है। इसी तरह से मोहर साल्ट, ये भी एक प्रकार का द्विक लवण होता है। जबकि, अ, हम कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का और उदाहरण देखें तो यहाँ पर हम देखेंगे, अ, अ, टेट्रा एमीन कॉपर, अ, क्लोराइड का उदाहरण ले सकते हैं या फिर यहाँ पर हम हेक्सा एमीन कोबाल्ट क्लोराइड का उदाहरण ले सकते हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि द्विक लवण तथा, अ, संकुल लवण दोनों ही दो स्थायी यौगिकों के स्टोक्योमेट्रिक अनुपात में मिलाने से बनते हैं, लेकिन दोनों के गुण एक दूसरे से भिन्न होते हैं। आइए सबसे पहले हम जानते हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की संरचना कैसी होती है। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का जो मुख्य भाग होता है उसे हम कहते हैं उपसहसंयोजक सत्ता या कोऑर्डिनेशन एंटाइटी, यानी कि जो पूरा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जो संकुल यौगिक होता है मुख्य रूप से दो भागों से मिलकर बना होता है। एक भाग जिसे आप देख रहे हैं हम बड़े ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं, उसे हम कहते हैं कोऑर्डिनेशन स्फीयर, उपसहसंयोजन सत्ता, जबकि उसके बाहर वाला जो पार्ट है वो कहलाता है आयनाइजेशन स्फीयर। इनका नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि जो बाहर, अ, लिखा हुआ जो भाग है, जब हम इनका, अ, जलीय विलयन बनाते हैं तो ये आयनाइज्ड होते हैं, ये आयन जो होते हैं वो आयनाइज्ड हो जाते हैं, लेकिन जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर आयन होते हैं वो नॉन आयनाइजेबल होते हैं, ये अपने जल में विलय नहीं होते तथा अपने अवयवी आयनों में विभक्त नहीं होते हैं। अब ये जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर है यह धनावेशित भी हो सकता है, ऋणावेशित भी हो सकता है या फिर उदासीन भी हो सकता है। जैसे कि हम पहला उदाहरण लेते हैं पोटेशियम फेरोसाइनाइड का, या जिसे हम कहेंगे पोटेशियम हेक्सासाइनोफेरेट।
यहाँ पर हम जानते हैं कि पोटेशियम धनावेशित होता है, तो यहाँ पर जो आयनाइजेबल पार्ट है या आयनाइजेशन स्फीयर है वो पॉजिटिव है, और चूंकि कोई भी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड हमेशा न्यूट्रल होगा, तो इसका मतलब यह है कि यहाँ पर ये जो, अ, कोऑर्डिनेशन स्फीयर है वो नेगेटिव चार्ज होगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो, अ, कॉम्प्लेक्स है, जो कॉम्प्लेक्स आयन है वो नेगेटिव चार्ज है, जबकि जो सिंपल आयन है या आयनाइजेशन स्फीयर में उपस्थित जो आयन है वो पॉजिटिव चार्ज है। इसी प्रकार से हम एक दूसरा उदाहरण लेते हैं। अ, जैसे कि हमने यहाँ पर लिया है, अ, टेट्रामीन कॉपर क्लोराइड को। अब यहाँ पर हम देखें कि हम जानते हैं जो क्लोराइड होता है वो नेगेटिव चार्ज होता है, और इसलिए चूंकि, अ, जो आयनाइजेशन, अ, स्फीयर है वो नेगेटिव चार्ज है, इसलिए जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर है वो पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा। यानी कि इस कॉम्प्लेक्स में जो कॉम्प्लेक्स आयन है वो पॉजिटिव चार्ज है, जबकि जो, अ, सिंपल आयन है वो नेगेटिव चार्ज है। इसी तरह से हम एक और उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर हम देखें ये है पेंटाकार्बोनिल आयरन। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो केवल एक, अ, जो कोऑर्डिनेशन कॉम्प्लेक्स आपको दिखाई दे रहा है, जबकि यहाँ पर आयनाइजेशन, अ, जो स्फीयर है वो नहीं है। यानी कि ये जो कॉम्प्लेक्स आयन है वो कैसा होगा, न्यूट्रल होगा। तो इस तरह से हम देखें कि जो कॉम्प्लेक्स, अ, आयन होते हैं या कॉम्प्लेक्स, अ, कंपाउंड होते हैं, कभी-कभी वो न्यूट्रल भी होते हैं, उदासीन भी होते हैं। इसी तरह से एक और यहाँ पर हम उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक है आपका टेट्राएमीन कोबाल्ट 2 प्लस आयन, जबकि दूसरा है हेक्साक्लोरोप्लेटिनेट 2 माइनस आयन। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि, अ, जो सिंपल आयन है वो नहीं है, यानी कि आयनाइजेशन स्फीयर यहाँ पर अनुपस्थित है, लेकिन, अ, दोनों ही जो आयन है, अ, जो पॉजिटिव चार्ज आयन है और नेगेटिव चार्ज आयन है, दोनों ही यहाँ पर, अ, कॉम्प्लेक्स आयन के रूप में उपस्थित हैं। तो इस तरह हम देखते हैं कि जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है वो उनकी संरचना भिन्न-भिन्न प्रकार की हो सकती है। आइए अब हम जानते हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पारिभाषिक शब्दों को तथा उनकी परिभाषाओं को।